लेटस्ट कबरे पाने के लिए सस्क्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले मौसम अगले 24 घंटों में इन राज्यों में होगी भारी बारेश मौसम विभाग ने जारी किया अलट भारत के कई राज्यों मद्यवरदेश, चतीजगर, ओडिशा, आंध्रप्रदेश और तेलंगाना समेत बिहार के तराइक्षित्र के आसपास के भागों में अगले 24 घंटे में तेज बारिश होने की संभावना है दूसरी और दिल्ली सहित उत्तर पश्चमी भारत में मौसम शुष्क रहने की संभावना है मौसम विभाग के पूर्वा नुमान करता स्काइमेट ने शनिवार को अपनी रिपोर्ट में कहा कि ओडिशा और पश्चम मंगाल पर बना चक्रवात सशक्त होकर अब निम्दवाव के चेत्र में बदल गया है दक्षणी चत्तीजगर और इसके आसपास के इलाकों में चक्रवात बना हुआ है जिस कारण से उडिशा और चत्तीजगर में बारिश में भारी वर्षा होने की संभावना है पूर्वी मध्यप्रदेश के अधिकांच भागों में पिछले 24 घंटों के दोरान मध्यम से बाहरी बारिश हुई है इसके अलावां भी कई भागों जैसे विदर्ब, मराटवाडा और दक्षणी मध्यप्रदेश, तेलंगाना और उत्तरी तटिये आंधर प्रदेश में भी मध्यम से बाहरी बारिश जारी रहेगी सकाई में एक का कहना है कि अगले 24 घंटों में विदर्ब, मराटवाडा और पश्चिमी तट के कई हिस्सों में मध्यम से बाहरी बारिश होनी की संभावना अधिक है भारत के कुछ प्रमुक हिस्सों जैसे उडिशा, चतीजगर, उत्री आंधर प्रदेश, तेलंगाना, पूर्वत्तर राज्यों और बिहार के तराई वाले स्थानों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है दक्षन गुजरात, पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार के बाकी बच्चे हिसों, जारखंड, पस्चिम बंगाल, रायलसीमा, करनाटक और पश्चिमी तमिलनाडू में मध्यम बारिश होनी की संभावना है बीते 24 घंटों के दोरान विदर्ब, मध्य प्रदेश, दक्षन कुंकंड, गोवा, तर्टिय करनाटक और 36 गड़ के कुछ हिस्सों में भारी बारिश देखने को मिली है शेश बच्चे पश्चिमी तट, तिलंगाना, आंध्रप्रदेश और शेश मध्य प्रदेश में भी मध्यम से बारी बारिश हो रही है कुछ हिस्सों में समयल बारिश हुई है जैसे दक्षन गुजरात, आंतरी करनाटक, पस्चिमी तमिलनाडू, ओडिशा, जारखंड, पस्चिम बंगाल, पूर्वत्तर राज्य गादी है उत्तर भारत की कुछ पहाडियों के साथ साथ उत्तर पस्चिमी भारत में भी मौसम मुख्य रूप से शुश्क रहा